आपका नया नया जॉब लगा है, अभी आपकी सैलरी कम है, लेकिन उसमें से भी आप हर महीने दो तीन चार हजार रुपए बचा रहे हो, क्योंकि आगे जाके या तो आपको कार लेनी है या घर वालों के लिए घर लेना है, उसका डाउन पेमेंट आप जमा कर रहे हो। दो तीन साल आप पैसे जमा करते हो, आपके पास अब डेढ़ दो लाख रुपए इकट्ठे हो गए और अचानक से एक दिन आप बीमार पड़ते हो, तीन चार दिन आप हॉस्पिटल में रहते हो और जब बिल आता है तो आप हैरान, डेढ़ दो लाख का बिल, वो सारे पैसे जो अपने घर के डाउन पेमेंट के लिए इकट्ठे किए थे ना, एक झटके में चले जाते हैं और आपका घर खरीदने का सपना टूट जाता है। और फिर ना हमें बहुत गिल्ट होता है कि Health Insurance Policy ले लेना चाहिए था, क्योंकि सिर्फ कुछ सौ रुपए आप देते और इस तरह के मेडिकल शॉक्स से आपको हमेशा के लिए छुटकारा मिल जाता। अब हम Health Insurance क्यों नहीं लेते हैं? दो कारणों से। एक, पुराना एक्सपीरियंस घर में किसी का अच्छा नहीं रहा, प्रीमियम बहुत सारा दिया था, Policy बेचने वाले ने बोला था कि क्लेम मिलेगा, जरूरत के समय क्लेम नहीं मिला, तो हम ये मानते हैं कि Policy किसी काम की नहीं। और दूसरा, या तो ये बहुत महंगी होती है या कॉम्प्लिकेटेड होती है, समझ में नहीं आता है कौन सी Policy ले और कोई सही गाइड करने वाला नहीं होता है। तो आज इस वीडियो में अगले 10 मिनट में मैं 10 सिंपल पॉइंट्स में एक्सप्लेन करूंगा कि कैसे आप अपने लिए perfect health insurance policy choose कर सकते हो। तो आज इस वीडियो में हम आपके लिए चुनेंगे एक परफेक्ट Health Insurance Policy जो जरूरत के समय काम भी आएगी और अफोर्डेबल भी होगी। तो आज Health Insurance Policy को जरा ठीक से समझते हैं इन पीके बोला। Point number one, waiting period clause. ये एक ऐसी कंडीशन है जिसके कारण कई सारे लोग ना Health Insurance Policy से हमेशा के लिए डिसअपॉइंट हो जाते हैं कि ये तो किसी काम की नहीं है। तो ये Policy में एक ऐसा क्लॉज होता है जो बोलता है कि जो बीमारियां आपको ऑलरेडी हैं, जब आपने ये Policy ली उसके पहले से आपको कोई बीमारी है, अगर उसके कारण आपके लंबे चौड़े मेडिकल बिल आते हैं, आप हॉस्पिटलाइज होते हैं, उस केस में आपको Policy आपके बिल दो तीन साल बाद भरेगी, क्योंकि ये बीमारी तो आपको ऑलरेडी है। तो कहीं ऐसा तो नहीं हो रहा कि आपको पता है कि दो महीने बाद आपको ऑपरेशन होने वाला है और सिर्फ वो ऑपरेशन का बिल भरवाने के लिए आप ये Policy ले रहे हो। तो अगर आपको कुछ एग्जिस्टिंग बीमारियां हैं, उसको कितने समय बाद Policy कवर करेगी, उसको कहते हैं वेटिंग पीरियड। हाँ, कोई नई बीमारी हो गई जो पहले से नहीं है तो आपको तुरंत क्लेम मिलेगा, एग्जिस्टिंग बीमारियों में नहीं मिलेगा। तो आपको ऐसी Policy चुननी है जिसमें वेटिंग पीरियड क्लॉज कम से कम हो। कई Policy में ये आठ नौ महीने भी होता है, कई में साल, कई में दो साल, कई में तीन साल। आपको देखना है किसमें सबसे कम है ये। अब देखिए, भगवान ना करे कि आप कभी भी बीमार हो, ज्यादातर लोग जो है ना वो कुछ सालों में एक बार इतना बीमार होते हैं कि हॉस्पिटल जाना पड़े, भगवान करे कभी ना जाना पड़े, लेकिन कुछ सालों में एक बार ऐसी सिचुएशन आएगी, तो ऐसे में आपको ऐसी Policy ढूंढनी है जो नो claim bonus आपको अच्छा दे। अब वो नो claim bonus ऐसा हो कि या तो आपको प्रीमियम में discount मिल जाए या आपका कवरेज हर साल वो बढ़ा दे। लेकिन अगर आप Insurance Policy से क्लेम नहीं ले रहे हो, तो जिस तरह से गाड़ियों में अगर हम क्लेम नहीं लेते तो हमारा Insurance अगले साल सस्ता हो जाता है, क्लेम ना लेने का बेनिफिट कौन सी Policy ज्यादा आपको दे रही है, ये भी एक इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया है, क्योंकि कई कई साल ऐसे बीत जाएंगे जब आपको क्लेम लेना ही नहीं पड़ा, तो उस साल कम से कम आपको discount तो मिलना चाहिए ना आपकी Policy में। तो ऐसी Policy लीजिए जिसमें नो claim bonus ज्यादा से ज्यादा हो। तीसरा पॉइंट, ट्रेडिशनल जो Health Insurance पॉलिसीज होती थी ना, उनमें सिर्फ हॉस्पिटलाइजेशन कवर होता था, लेकिन मेडिकल के खर्चे बस हॉस्पिटलाइजेशन के तो नहीं होते ना। एक दिन का ट्रीटमेंट भी हो सकता है जिसमें एडमिट नहीं होना है, बस ओपीडी जाना है, डे ट्रीटमेंट था, रूट कैनाल कराना है, दांत निकाल दिया तो आप एडमिट नहीं हुए। तो पहले कई Policy होती थी बोलती थी कम से कम 24 घंटे भर्ती होना है हॉस्पिटल में तभी क्लेम मिलेगा। आजकल बहुत सारी ऐसी पॉलिसीज अवेलेबल हैं जो डे ट्रीटमेंट जिसमें एडमिट होने की जरूरत नहीं, उसके लिए भी क्लेम देती है। इसके अलावा कई ना प्रिवेंटिव हेल्थ वाले expenses होते हैं, जैसे मैं फुल बॉडी स्कैन करवा रहा हूं अपना, तो वो भी तो हेल्थ रिलेटेड एक्सपेंस ही है ना, उसके लिए भी मुझे क्लेम मिलना चाहिए। तो आपको ऐसी Policy चाहिए जो ना सिर्फ हॉस्पिटलाइजेशन बल्कि उसके आसपास के जो खर्चे होते हैं, डे केयर ट्रीटमेंट होते हैं, उसको भी अपने कवरेज में कवर करे। इसी से जुड़ा हुआ अगला पॉइंट है, देखो मान लेते हैं आप हॉस्पिटल में एडमिट हुए, दो तीन दिन में डिस्चार्ज हो गए। अब डिस्चार्ज होते ही आपके मेडिकल खर्चे खत्म हो जाएंगे ऐसा तो होने वाला नहीं है। दो तीन दिन हम एडमिट होते हैं क्योंकि ज्यादा केयर की जरूरत है, लेकिन उसके बाद घर जाके भी कई बार हफ्तों और कई बार महीनों तक दवाइयां चलती हैं, तो उसका खर्चा कौन देगा? आजकल बहुत सारी ऐसी health insurance policies available हैं जो ना सिर्फ हॉस्पिटलाइजेशन बल्कि हॉस्पिटलाइजेशन से पहले होने वाले खर्चे, क्योंकि कई बार हम डायरेक्टली हॉस्पिटल में एडमिट नहीं होते, हम पहले डॉक्टर के पास जाते हैं, वो कुछ टेस्ट करवाते हैं, कुछ दिन दवाइयां चलती हैं, फिर ठीक नहीं होते तो हॉस्पिटल जाते हैं। तो ये हुए प्री हॉस्पिटलाइजेशन expenses. फिर हॉस्पिटल में एडमिट, उसके बाद डिस्चार्ज हुए, कुछ दिन फिर ट्रीटमेंट चला, ये हुआ पोस्ट हॉस्पिटलाइजेशन expenses. तो आपको ऐसी Policy चाहिए जो ज्यादा से ज्यादा दिन प्री हॉस्पिटलाइजेशन expenses भी कवर करे और पोस्ट हॉस्पिटलाइजेशन expenses भी कवर करे। और ये मुझे लगता है कि कम से कम एक महीना प्री और एक महीना पोस्ट, ये तो बेयर मिनिमम है ही। पांचवा पॉइंट, कई बार हमें कंफ्यूजन होता है कि हमें एक Family floater प्लान लेना चाहिए या इंडिविजुअल हेल्थ Policy लेनी चाहिए। तो देखिए इसका लॉजिक ये है कि अगर मेरे घर में चार लोग हैं और मैं चारों के लिए Health Insurance एक ही प्लान में ले लेता हूं, Family floater प्लान में, तो ये बहुत अनलाइकली है कि चारों ही उस साल बीमार हो जाएंगे। तो ऐसे में एक Family floater प्लान से क्या होता है कि कोई एक भी बीमार हुआ तो वो जो आपका Policy कवर है वो उसकी बीमारी में यूज हो जाएगा, और बाकी लोग भी बीमार हो ये अनलाइकली है। तो Family floater से ये होता है कि हम कवरेज ज्यादा ले सकते हैं। जैसे मान लीजिए इंडिविजुअली जब आप ले रहे हैं तो आप शायद पांच पांच लाख के अगर इंडिविजुअल प्लान ले जाएंगे तो पांच लाख का ही कवर एक को मिला प्लस कॉस्ट बढ़ जाएगा। लेकिन Family floater पे आप हो सकता है 10 लाख का Family floater ले लें, क्योंकि आपको पता है कि हर कोई बीमार नहीं होने वाला, कोई एक भी हुआ तो उसके लिए 5 लाख नहीं, अब 10 लाख अवेलेबल है। तो इमरजेंसी के केस में Family floater में ज्यादा कवरेज अवेलेबल होता है, मेडिकल बिल बड़ा भी आए तो कवर हो सकता है। हाँ, इसमें एक बात का ध्यान रखना है कि अगर फैमिली में कोई ऑलरेडी बहुत ज्यादा बीमार है तो उसको Family floater प्लान में इंक्लूड नहीं करना चाहिए, क्योंकि उसके कारण पूरी फैमिली का प्रीमियम जो है वो बहुत बढ़ जाएगा। तो अगर चारों पांचों इंडिविजुअल हेल्दी हैं और आप थोड़ा सा कॉस्ट सेव करना चाहते हो, या फिर आप चाहते हो कभी भी कोई बीमार पड़े तो उसके पास अच्छा खासा कवरेज अवेलेबल रहे, तो ऐसे में Family floater एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। आपको ना एक इंपॉर्टेंट पॉइंट लोग मिस कर जाते हैं, ये भी ध्यान रखना है कि उस Policy की मैक्सिमम एंट्री और रिन्यूअल Age क्या है, क्योंकि हमारे बीमार होने की ज्यादा चांसेस कब होती है, जब हमारी Age बढ़ रही होती है। ऐसे में अगर आपने कोई ऐसी Policy ले ली जो बोलती हो कि नहीं नहीं अब आप 65 के हो गए हो, अब हम आपको ये Policy कंटिन्यू नहीं करने दे सकते, इस Policy की मैक्सिमम लिमिट 65 की Age ही है, तो आप फंस जाओगे। उसके बाद कोई और इंश्योरेंस भी आपको Policy देगा नहीं, और देगा भी तो 2-3 साल का फिर वेटिंग पीरियड हो जाएगा, तो उन 2-3 साल में आपको क्लेम नहीं मिलेगा। तो आपको ऐसी Policy चुननी है जिसको आप लाइफ लॉन्ग चाहो तो कंटिन्यू कर सको, या फिर वो 75-80 साल तक तो आपको कवर करे, तभी तो हमें उस Health Insurance Policy का यूज ज्यादा आने वाला है। इसके बाद ये मुझे पता है कि आप में से काफी लोग ध्यान रखोगे, लेकिन रिमाइंड कराना मेरी ड्यूटी है। आपको हमेशा ये देखना है कि सारी Health Insurance पॉलिसीज एक जैसी नहीं होती। कोई Policy में कोई डिजीज कवर्ड होती है, कोई एक्सक्लूडेड होती है, दूसरे में कोई दूसरी डिजीजेस एक्सक्लूडेड होती हैं, कुछ कवर्ड होती हैं। तो आपको ऐसी Policy चाहिए जिसमें कम से कम एक्सक्लूजन्स हो और ज्यादा से ज्यादा डिजीजेस इंक्लूडेड हो। कई Health Insurance पॉलिसीज में जैसे स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम्स कवर नहीं होती, लेकिन स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम भी लोगों को हो सकती है ना। तो ऐसी पॉलिसीज जिसमें एक्सक्लूजन्स कम से कम हो, 50-100 रुपए प्रीमियम बढ़ भी जाए लेकिन जरूरत के समय काम आए, आपको ऐसी पॉलिसीज लेनी है। अगला एस्पेक्ट है capping on इंडिविजुअल expenses. जैसे कई पॉलिसीज में क्या होता है, वो बोलते हैं कि कवर तो 5 लाख तक का है, अगर कुछ हुआ तो 5 लाख तक का बिल मिलेगा, लेकिन उस पर वो इंडिविजुअल कैपिंग लगा देती है। जैसे एम्बुलेंस का 1000 रुपए से ऊपर नहीं मिलेगा, रूम रेंट 2000 रुपए से ऊपर नहीं मिलेगा। तो ऐसे में ना हो सकता है आपका खर्चा 5 लाख हो, लेकिन जब आप क्लेम करो तो आपको रीइंबर्समेंट लाख डेढ़ लाख का ही मिले, क्योंकि Insurance Policy बोल देगी हाँ हाँ 5 लाख की Policy है, लेकिन रूम रेंट पे हम 2000 पर डे ही देंगे और आपका बिल है 5000 रुपए पर डे, तो 3000 पर डे का आपको अपनी जेब से देना पड़े। तो ये सब नहीं होना चाहिए। आपको एक ऐसी Policy लेनी है जिसपे इंडिविजुअल capping on expenses कम से कम हो। मैंने 5 लाख का कवर लिया है ना, 5 लाख का बिल आया, आप बिल भरो। ये मत पूछो कि रूम रेंट कितना आया, हम तो इतना ही देंगे, एम्बुलेंस का कितना आया, हम इतना ही देंगे। फ्रीडम होनी चाहिए कि वो जो आप क्लेम अमाउंट है उसको कैसे भी यूज कर सकते। इसके बाद आता है wide network of cashless claim settlement.
इसका मतलब यह है कि ये जो आपकी Health Insurance कंपनी है उसका टाई अप ज्यादा से ज्यादा हॉस्पिटल से होना चाहिए, जहां पे ऐसा ना हो कि पहले आपको बिल भरना पड़े, फिर आप इंश्योरेंस कंपनियों के फॉर्म भरते फिरो, फिर आपको महीने दो महीने बाद कंपनी क्लेम करे। होना तो ये चाहिए कि आपका बिल जैसे ही हॉस्पिटल ने रेज किया, इंश्योरेंस कंपनी तुरंत उसको अपने आप भर दे। ऐसे में आपके पास अगर पैसे उस समय नहीं भी हैं तो प्रॉब्लम नहीं होगी, वरना तो आपके पास पैसे नहीं और इंश्योरेंस कंपनी बोलेगी अभी आप भर दो, क्लेम करना हम दो महीने बाद देंगे, तो आप तो फंस जाओगे ना। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। इंश्योरेंस कंपनी का ज्यादा से ज्यादा हॉस्पिटल्स में कैशलेस क्लेम सेटलमेंट होना चाहिए। अब ये करते समय ना कंपनियां कई बार हमको गुमराह कर देती हैं। जैसे कोई कंपनी बोलेगी हमारा 300 हॉस्पिटल से टाई अप है, कोई बोलेगी 400, कोई बोलेगी 500, और हमें लगेगा 500 वाली बेटर है, लेकिन ऐसा नहीं है। हमें यह देखना है कि हमारे शहर में नेटवर्क किसका अच्छा है। कई कंपनियों का साउथ में नेटवर्क अच्छा है, कईयों का नॉर्थ में। ज्यादातर चांसेस ये हैं कि हम जब बीमार होंगे तो हम अपने शहर में होंगे। तो आपके शहर में जो आप सोचते हो कि ये दो तीन अच्छे हॉस्पिटल हैं जहां मैं सेफ फील करूंगा अपने ट्रीटमेंट में, उस हॉस्पिटल का टाई अप आपकी इंश्योरेंस Policy के साथ है कि नहीं, ये सबसे जरूरी बात हो जाती है। और अगला पॉइंट, कई लोग Health Insurance इसलिए नहीं लेते कि वो कहते हैं हमारी कंपनी ने हमें ऑलरेडी दिलाया हुआ है। अब ना कंपनी का जो Health Insurance होता है वो कई बार या तो बहुत कम होता है, 2 लाख रुपए हो गया, 3 लाख रुपए हो गया, जो जब मेजर ट्रीटमेंट्स की जरूरत होती है तो तब अवेलेबल नहीं होता, या फिर बहुत बेसिक होता है, उसमें एड ऑन फीचर्स नहीं होते, ओपीडी कवरेज नहीं होता, प्री पोस्ट हॉस्पिटलाइजेशन कम होता है। तो कई बार कॉर्पोरेट Health Insurance जरूरत के समय पूरी तरीके से काम नहीं आता। वो है, बहुत अच्छी बात है, कुछ सिचुएशंस में काम आएगा, ऐसा नहीं है कि वो यूजलेस है, लेकिन ऑन टॉप ऑफ it अगर आपका एक खुद का और कॉम्प्रिहेंसिव Health Insurance Policy हो तो जरूरत के समय ज्यादा ये काम आएगा। अब मैंने तो आपको 10 पॉइंटर्स दे दिए, लेकिन ये सब आप चेक कहां करोगे, कहां देखोगे और कैसे Policy को लोगे, ये सारे फीचर्स कौन सी Policy में है किसमें नहीं, पता कैसे चलेगा? ये सब कुछ आपको पता चल जाएगा Policy बाजार में, और आप मल्टीपल कंपनीज की इंश्योरेंस पॉलिसीज एक जगह पे कंपेयर भी कर पाओगे। इसके अलावा आपको Health Insurance पॉलिसीज खरीदते समय 25% तक का discount भी मिलेगा। इनफैक्ट आपको ना मेडिकल कराने की भी मोस्ट केसेस में जरूरत नहीं पड़ने वाली है और इंस्टेंटली आप अपना Health Insurance Policy खरीद सकते हो। और आपको पता है, आपको Health Insurance Policy लेने पे ना पचहत्तर हजार रुपए तक के टैक्स बेनिफिट्स मिलेंगे अंडर सेक्शन 80D।
साथ ही आपको मिलेगा 30 मिनट क्लेम सपोर्ट भी। अब मान लो आप किसी ऐसी जगह हॉस्पिटलाइज हो जाते हो जहां आपको हेल्प करने के लिए कोई नहीं है, तो वैसे में ना Policybazaar की टीम आपकी पेपर वर्क और क्लेम लेने में हेल्प करेगी विद इन 30 मिनट्स।
और यहां आप इंस्टेंट Health Insurance Policy ले सकते हो बिना मेडिकल टेस्ट के। Policybazaar का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा होगा। अगर हाँ तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आप और मैं हमेशा जुड़े रहें। ये वीडियो आपको कैसा लगा उसको ना आप कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो को आउट ऑफ टेन रेट करके, जब भी आप इस वीडियो को रेटिंग करते हो दस में से कितने भी नंबर आप देना चाहते हो वो देते हो, तो मुझे पता चलता है कि मैं कहाँ इंप्रूव कर सकता हूँ। तो, तो मेरी इस वीडियो को रेट ज़रूर कर दीजिएगा और अगर आप इस वीडियो को नौ या दस की रेटिंग दे रहे हो तो फिर आप इसे लाइक भी कर सकते हो। मैं लाता रहूंगा ऐसे और बहुत सारे videos. This is Pranjal Kamra signing off, bye bye.